So hi guys, welcome back to my channel. आज की video में मैं आप logon Ko batane wala hun कि अगर आपना yono SBI का user id and password भूल गए हैं तो उसको कैसे रीसेट करना है मैं आपको इस video में बताने वाला हूं, तो video में लास्ट तक बने रहिएगा। सो गाइस, उसके लिए आपको अपना मोबाइल लेना है और गूगल पर जाना है। गूगल पर जाने के बाद आप ऑनलाइन SBI search करना है एंड ऑनलाइन SBI search करने के बाद उस साइट पर आपको चले जाना है। वहां पर जाने के बाद आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आप थोड़ा नीचे देखेंगे तो फॉरगॉट यूजर नेम का ऑप्शन होगा, उस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और तब आपको फॉरगॉट माय लॉगिन password वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहां पर क्लिक करने के बाद आपको अपना CIF number देना होगा एंड आपको अपना डेट ऑफ बर्थ देना होगा जो आपको बैंक में दिया गया है। यहां पर यह सब कुछ देने के बाद यहां जो कैप्चा शो हो रहा है उसको आपको फील करना है। देन आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पर OTP जाएगा। उसे OTP को आपके यहां पर डालना है और उसके बाद एक नया पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपके सामने तीन ऑप्शन खुलकर आएंगे। सबसे पहले वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और आपको अपना ATM का डिटेल देना है, आपको अपना ATM pin का नंबर देना है और एक्सपायरी डेट उसका देना है और अंत में सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपका ATM verify हो जाएगा और आपको नया कोड डालने का ऑप्शन आ जाएगा। यहां से आप नया अपना कोड बना लेंगे। सो इस प्रकार आप अपने मोबाइल से username and password बना सकते हैं। है ठीक इसी प्रकार तो मिलते हैं अगले video में। आज का video यही तक था।